हरियाणा चुनाव में करारी हार के बाद कांग्रेस पार्टी फूक फूक कर कदम रख रही है, क्योंकि कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं और कई राज्यों में उपचुनाव। ऐसे में जब सभी पार्टियां जोरों शोरों के साथ चुनाव की तैयारी में जुट गई हैं, तो कांग्रेस पार्टी अपनों की बगावत से जूझ रही है। बड़े-बड़े नेता कांग्रेस पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में शामिल हो रहे हैं। वैसे चुनाव कोई भी हो, नेताओं का पाला बदलने का सिलसिला कभी रुकता नहीं है और इस बार भी कांग्रेस के साथ वही हो रहा है और अपने ही नेताओं की बगावत से कांग्रेस में कलह मची हुई है। इतना ही नहीं, कुछ नेता ऐसे भी हैं जो अपनी अश्लील हरकतों की वजह से पार्टी को मुश्किल में डाल रहे हैं। नमस्कार, capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। चुनावी माहौल के बीच में कांग्रेस को एक के बाद एक जबरदस्त झटके लग रहे हैं। पिछले कुछ दिनों में कांग्रेस के नेता बगावत पर उतर आए हैं। वो कौन से नेता हैं ये हम आपको आगे खबर में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अभी हाल ही में किस नेता ने कांग्रेस को 440 वोट का झटका दिया है। पंजाब में कांग्रेस के साथ Aam Admi Party ने खेल कर दिया है। दरअसल विधानसभा की चब्बेवाल सीट पर 13 नवंबर को होने वाले उपचुनाव की तैयारियों में जुटी कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। चब्बेवाल से कांग्रेस के हलका इंचार्ज कुलविंदर सिंह रसूलपुरी और पूर्व विधायक चौधरी रामचरण के पोते गुरप्रीत सिंह आप में शामिल हो गए। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने दोनों नेताओं को चंडीगढ़ में पार्टी में औपचारिक तौर पर शामिल कराया और उनका स्वागत किया। इस मौके पर पार्टी के होशियारपुर से सांसद डॉक्टर राजकुमार चब्बेवाल मौजूद रहे। इस मौके पर पार्टी कार्यालय से जारी अपने बयान में मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा कि दोनों नेताओं के पार्टी में आने से सिर्फ चब्बेवाल ही नहीं, पूरे होशियारपुर में Aam Admi Party मजबूत हुई है। हम मिलकर चब्बेवाल के विकास के लिए काम करेंगे।
पार्टी से नाराज चल रहे थे रसूलपुरी।
दरअसल दावा किया जा रहा है कि हम बड़े अंतर से ये चुनाव जीतेंगे। कुलविंदर सिंह रसूलपुरी कांग्रेस पार्टी से करीब 35 साल से जुड़े हुए हैं। डॉक्टर राजकुमार चब्बेवाल के पार्टी छोड़ने के बाद उपचुनाव के लिए कांग्रेस पार्टी ने उन्हें टिकट देने का वादा किया था, लेकिन पार्टी ने लोकसभा चुनाव में होशियारपुर सीट से बसपा की टिकट पर लड़े एडवोकेट रंजीत कुमार को टिकट दे दिया। इसके बाद से रसूलपुरी पार्टी से नाराज चल रहे थे।
इलाके में अच्छी जान पहचान और पकड़।
आपको बता दें कि कुलविंदर सिंह पंजाब कांग्रेस ट्रेडिंग सेल के वाइस प्रेसिडेंट और जिला कांग्रेस कमेटी होशियारपुर के भी वाइस प्रेसिडेंट थे। वो इसी हलके के तहत आने वाली महिलपुर प्रखंड से 20 साल तक सरपंच यूनियन के प्रधान रहे हैं। इसी तरह गुरप्रीत सिंह इस उपचुनाव में चब्बेवाल से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन अब वो Aam Admi Party में शामिल हो गए हैं। इस इलाके में उनकी अच्छी जान पहचान और पकड़ है। उनके दादा चौधरी राम रतन चब्बेवाल विधानसभा से उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक विधायक रहे थे। आपको बता दें कि 13 नवंबर को पंजाब में चार सीटों पर उपचुनाव होगा। इसके लिए Aam Admi Party ने सभी चारों सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। गिद्दड़बाहा सीट से डिम्पी ढिल्लों को टिकट दिया गया है।
महाराष्ट्र में भी कांग्रेस को झटका।
अब चलिए आपको बताते हैं कि इससे पहले कांग्रेस को किसने झटका दिया है। दरअसल अभी हाल ही में महाराष्ट्र चुनाव से पहले कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। 20 नवंबर को होने वाले चुनाव से ठीक पहले देवेंद्र फडणवीस ने कांग्रेस में सेंधमारी कर दी है। कांग्रेस के सीनियर नेता रवि राजा अपने समर्थकों के साथ भाजपा में शामिल हो गए। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस और पार्टी की मुंबई इकाई के प्रमुख आशीष शेलार की मौजूदगी में रवि राजा ने भाजपा का दामन थामा। इसके तुरंत बाद भाजपा ने उन्हें एक तोहफा भी दे दिया। दरअसल पार्टी में शामिल होते हुए सीनियर लीडर रवि राजा को तुरंत मुंबई भाजपा का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। रवि राजा सायन कोलीवाड़ा विधानसभा सीट से टिकट न मिलने से नाराज थे। वो इस बात से भी परेशान थे कि कांग्रेस ने मुंबई के विकास में उनके काम योगदान को मान्यता नहीं दी और ना ही उसकी सराहना की। रवि राजा ने अपना इस्तीफा सीधे कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को भेजा। कांग्रेस पार्टी ने सायन कोलीवाड़ा विधानसभा क्षेत्र से गणेश यादव को चुनावी मैदान में उतारा है। रिपोर्ट के मुताबिक राजा ने कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री फडणवीस से मुलाकात की थी और भाजपा में शामिल होने की इच्छा जताई थी। राजा का ये फैसला कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ा नुकसान और भाजपा के लिए बड़ा फायदा है। यह ऐसे समय में हुआ है जब महायुति मुंबई में ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतने और महाविकास अघाड़ी को हराने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। मुंबई में 36 सीटें हैं और महायुति बीएमसी पर नजर रखे हुए अधिक से अधिक सीटें जीतने के लिए काफी उत्सुक है। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने बीएमसी में 5 बार पार्षद रहे राजा का भाजपा में स्वागत किया और कहा कि मुंबई की राजनीति में उनके अनुभव को देखते हुए पार्टी को इससे बहुत लाभ होगा। राजा एक अनुभवी पार्षद है। वो 23 सालों से ज्यादा वक्त से बृहन्मुंबई विद्युत आपूर्ति एवं परिवहन निगम के सदस्य रहे हैं। उप मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि मौजूदा विधानसभा चुनाव प्रक्रिया के दौरान विभिन्न दलों के और नेता भाजपा में शामिल होंगे। रवि राजा के बीजेपी में शामिल होने के मौके पर देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि ये तो सिर्फ शुरुआत है, आने वाले दिनों में कांग्रेस के और नेता बीजेपी में आएंगे। महाराष्ट्र में बीजेपी सबसे ज्यादा सीटों पर लड़ रही है। इसके बाद दूसरे नंबर पर कांग्रेस है जो 100 से अधिक सीटों पर चुनाव मैदान में उतरी है। लोकसभा चुनाव में सबसे ज्यादा सीटें कांग्रेस ने जीती थी। हालांकि उन्होंने इस बारे में विस्तृत जानकारी देने से इनकार कर दिया। वहीं रवि राजा ने कहा कि
मैंने 44 साल बाद कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और भाजपा में शामिल हो गया हूं। मैं मुंबई भाजपा उपाध्यक्ष के रूप में अपने कर्तव्यों का ईमानदारी से निर्वहन करूंगा। ये पहले से तय है कि केंद्र में भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार और राज्य में महायुति सरकार के काम को देखते हुए महायुति सरकार फिर से सत्ता में आएगी। उन्होंने भाजपा नेतृत्व से आग्रह किया कि वो मुंबई में भाजपा के विकास के लिए अपने अनुभव और ज्ञान का उपयोग करें। राजा ने कहा कि सायन कोलीवाड़ा से भाजपा उम्मीदवार तमिल सेल्वन की जीत निश्चित है।
रवि राजा कांग्रेस में 44 साल तक रहे। इस दौरान उन्हें विभिन्न पदों पर काम करने का मौका मिला। वो बीएमसी में नेता विपक्ष भी रहे।
दिल्ली में भी कांग्रेस को झटका।
इतना ही नहीं, Delhi Pradesh Congress को भी बड़ा झटका देते हुए सीलमपुर विधानसभा क्षेत्र से पांच बार विधायक रहे Mateen Ahmed के बेटे और बहू को Aam Admi Party में शामिल किया गया है। दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले Aam Admi Party को मजबूती मिली है। इसने कांग्रेस में सेंध लगा दी है। सीलमपुर से पांच बार कांग्रेस के विधायक रहे चौधरी Mateen Ahmed के बेटे Choudhary Zubair Ahmed ने Aam Admi Party ज्वाइन कर ली है। Mateen Ahmed की बहू शगुफ्ता चौधरी जुबेर, जो मौजूदा कांग्रेस पार्षद भी है, उन्होंने भी Aam Admi Party का दामन थामा। चौधरी Mateen Ahmed उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2015 तक सीलमपुर विधानसभा क्षेत्र से लगातार विधायक रहे हैं। जुबेर ने कांग्रेस से इस्तीफा देने की पुष्टि एक्स पर की है। उन्होंने इस्तीफा भी शेयर किया है।
सीलमपुर सीट का चुनावी गणित।
2015 और 2020 दोनों ही चुनाव में सीलमपुर विधानसभा सीट Aam Admi Party ने जीती थी। 2015 में मोहम्मद इशराक और 2020 में अब्दुल रहमान ने चुनाव जीता था। उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 1913 तक चौधरी Mateen Ahmed ने कभी जनता दल के टिकट से, कभी निर्दलीय तो कभी कांग्रेस के टिकट से चुनाव लड़ा था। सभी चुनाव में उन्हें जीत हासिल हुई थी।
कांग्रेस को झारखंड में बड़ा झटका।
बात यहीं पर खत्म नहीं होती। अभी हाल ही में झारखंड कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष मानस सिन्हा ने पार्टी से इस्तीफा देकर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया। मानस पिछले 27 सालों से कांग्रेस में थे। दरअसल कांग्रेस से टिकट नहीं मिलने के चलते मानस सिन्हा नाराज चल रहे थे। उन्हें झारखंड भाजपा के कार्यकारी अध्यक्ष रविंद्र रैना पार्टी के राज्य मुख्यालय में असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा की उपस्थिति में भगवा दल में शामिल किया। भाजपा में शामिल होने के बाद मानस सिन्हा ने कहा कि
मैंने कांग्रेस पार्टी के लिए पिछले 27 सालों से अपना खून पसीना बहाया है, लेकिन अब मुझे विश्वास हो गया है कि कार्यकर्ताओं का वहां कोई सम्मान नहीं है। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से प्रेरित होकर आज भाजपा में शामिल हो रहा हूं। मैं बिना किसी शर्त के भाजपा में आया हूं।
इस मौके पर असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा ने कहा कि वो भी 22 सालों तक कांग्रेस के साथ थे। उन्हें पता है कि पार्टी में कैसी स्थिति है। सीएम हेमंत ने शर्मा ने मानस सिन्हा के भाजपा में शामिल होने के बाद कहा कि अब हम राज्य में पार्टी की जीत सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करेंगे। मानस सिन्हा ने लेटर में लिखा कि मैंने अपने जीवन के 27 साल कांग्रेस को दिए, पार्टी ने जो भी काम दिया उसे मैंने पूरी ईमानदारी के साथ किया। मैंने पार्टी को वो काम करके भी दिखाया, लेकिन मेरे द्वारा किए गए कार्यों का पार्टी में कोई महत्व नहीं नजर आया।
चौथी बार पार्टी ने मेरा अपमान किया है। मेरी सहन शक्ति इसे लेकर अब खत्म हो चुकी है। अब तक मैं कांग्रेस पार्टी के बारे में सोचता था, लेकिन इस बार मैंने अपने बारे में सोचा, इसीलिए मैं पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे रहा हूँ।
भवनाथपुर सीट को लेकर नाराजगी।
दरअसल मानस सिन्हा गढ़वा जिले के भवनाथपुर से टिकट चाहते थे। हालांकि इंडिया गठबंधन के तहत ये सीट झामुमो के हिस्से में आ गई। इस सीट पर कांग्रेस की मजबूत पकड़ मानी जाती है। यहां से कांग्रेस सात बार चुनाव जीती है। हालांकि इस सीट पर प्रतिनिधित्व तीन बार के विधायक भानु प्रताप शाही कर रहे हैं, जो 2019 से भाजपा के साथ है। शाही का भवनाथपुर में पूर्व कांग्रेस विधायक आनंद प्रताप देव से सीधा मुकाबला है, जो अब झामुमो के साथ है। यानी कुल मिलाकर कांग्रेस को एक के बाद एक जबरदस्त झटके लग रहे हैं, जिससे कांग्रेस कैसे खुद को निकाल पाएगी ये देखना काफी अहम होगा। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।